बहुत यहाँ पेचीदा मामला लगता है कैप्टन जैनरान निशाद एक धंक से मास के नेता बन चुके थे लेकिन अजय निशाद पार्टी केस्टर पर चुनाब अंतर तो बड़े अंतर से चुनाब वो जिते हैं पहली बार से जादा अधिक अंतर से दुसरी बार चुनाब जिते हैं काफी अधिक बोट उनको मिला लेकिन अब वह जाती आता नहीं है वह धरातल पर कुछ ऐसा नहीं कर दिखा पाए जिसके कारण मास लीडर नहीं बन पाए जफरपुर में पिछले तो चुनाबों में कम से कम चेहरे के आधार पर वोट पर आ है अजय निसाद इसलिए चुनाब लगातार जीत कराए हो और इतने अंतर से जीत कराए है क्योंकि वह कैडर बेस पार्टी के हैं वह कैडर बेस पार्टी उन्हें टिकर देती है कोई भी पर वंदन भी जिता फिर भी लोग शभा चुनाब का प्रदिर से कुछ अलग हो जाता है रहा लोग शभा का चुनाब आते ही लोग हिंदुत्तों और भाजपा के नारे पर जह से टांसफर हो जाते हैं जिसके कारण उसका परिणाम ही कुछ अलग बदल देती है कि 35% सांसदों का फिसी सांसद उनका टिकट कटेगा तो क्या अजयनिसाद का टिकट कटेगा और अगर अगर अजयनिसाद का टिकट बीजेपी कारती है तो किसे कैंडिडेट बनाएगी क्या कोई मल्ला कैंडिडेट वो लेकर आएगी तो कौन से मल्ला नेता सहर में या फिर बीजेपी कोई अगरा प्रत्यासिहा पर ले कराएंगे कोई इस बार के चुनाम में कोई भी एलाइंस बिहार में कम से कम एक सीट पर एक ही जाती के दो उमीदवार को खरा करने से डरती है कोई इस बार उन सब को लगता है कि कोई भी कैंडिडेट अगर एक जाती का खरा हम करेंगे दोनों तरफ से तो किसी न किसी पार्टी को इस बार के वोटर एक साथ वोट दे देंगे कोई कि इस बार बाइपोलर एलेक्शन होगा या तो मोदी को लाना है या फिर मोदी को हटाना है जीतते हैं चित्रिये मुद्दे गौन हो जाते हैं अस्थानिये मु की सीट जो है विबी जेपी के पास है यानि चार सीटे महागट बंधन और दो सीटे इंडिया अलाइन्स के पास है नमशकार आप देखना शुरू कर चुके हैं फर्स्ट लुक बिहार मैसी जल आपके साथ आज हम बात करेंगे मुझफरपुर की लोगसभा सीट पर जहां पे करेंगे आने वाली लोगसभा एलेक्शन को लेकर जिसके लेकर हमाई साथ जूरे हैं अमित और साथी साथ फर्स्ट लुक बिहार के एडिटर इंचीफ रविंदर सर तो सर आपको पहले बहुत-बहुत स्वागत है शेजल जहां तक मुझफरपूर की बात है तो पहले पहले बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- और यहां पर लगभग राष्ट यता और दलों के हिशाब से लोग बोट करते आये हैं, जैसे आप शुरू मिलीजिये, आभी लोग बता रहा हैं, लोगों में यहां चर्चा है कि यहां एक तरह से निशाद बहुल छेतर हैं, निशादों का छेतर बन गया है, क्योंकि चार ब प्रथम चुनाब में शांशत बने थे फिर संताबन में भी वे चुनाब लड़े और जीते हाला कि रिजल्ट आने से पहले उनका निधन हो गया तो असोग मेहता चुनाब लड़े थे जिस पर असोग मेहता मतलब परजात आंतिक सोश्रीच पार्टी से चुनाब लड़े उस मेरा सपोर्ट करें इस तरह से फिर दिखविजय नरांज सिंग मतलब दो बार चुनाब लड़े नवल किशोर जाती से आते थे तो यहां जात पात से बड़ा मुद्दा राष्टियता और पार्टी अस्तर पर चुनाब होते आया है यहां कोई जाती का जाती है फैक्टर मतलब यह बर्दान के रूप में कैप्टन जैनरा निसाथ को मिला कि जिस समय वो चुनाब जीते उस समय अगरी जा जीते फिर उनके पुत्र को जैसे टिकर दिया गया वो भी चुनाब जीते लेकिन इस बार सेजल बहुत यहां पेचीदा मामला लगता है कैप्टन जैनरान निशाथ एक धंक से मास की नेता बन चुके थे लेकिन अजय निशाथ पार्टी केस्टर पर चुनाब अंतर तो ब नहीं कर दिखा पाए जिसके कारण मतलब मास लीडर नहीं बन पाए इस बार हो शकता है जो चर्चाय है बीजेपी अगर बीजेपी मतलब अगर इंडिये गठ्वंदन से मुकेस रहनी सामिल होते हैं तो हो सकता है मुकेस रहनी को भी जैसे इंडिये अपना उमीदबार बन परिणाम क्या रहे संख्या कैसी रहे उसके देखे पिछले चार चुनाब जिसमें 2004 का चुनाब जब जॉर्च साहब जेडियू से लड़े उन्हें 3,70,127 वोट मिला भगवान लाल सहनी को उन्होंने हराया था करीब 10,000 वोटों से भगवान लाल सहनी को 3,60,334 वोट मिला जब मोदी लहर इस देश में आता है तब अजयनी साद लरते हैं उन्हें 4,79,282 वोट और बिहार में जो कॉंग्रेस के नीवरतमान अध्यक्ष अखिलेश सिंग जो उस दौर में केंदर में मंत्री हुआ करते थे मोतिहारी से तफसानसत थे और कृसी राज्य मंत्री थे व जद्यू से लरे थे 85,140 वोट लेकर आये थे 2019 में अजयनी साद को 6,66,870 वोट मिला और ये बीजेपी के 224 जिन लोगशबा सीटों पर उसे 50% से जादा वोट मिला था उनमें से मुझफर पुर भी एक लोगशबा सीट था जा उन्हें 63.03 पर सीट वोट मिला और वहां रा 2,56,890 वोट इने मिला था और तब 4,09,000 वोटों से जीत के थे राजभूसन चौधरी को हरा कर अजयनी साद ये पिछले 4 चुनावों का चुनाव परी नाम है पिछले कुछ चुनावों से छेतरिये मुद्दे पर वोट कम परते हैं कुछ सीटों पर पर जाता है और यहाँ पर विकास के मुद्दे गौन हो जाते हैं जातिये फ्रैक्टर हा भी हो जाता है और उसके अलाबा जो राश्टिये मुद्दे होते हैं चेहरे होते हैं मुझ भी candidate अगर cadder base party ख़रा कर देती है जैसे BJP अजय निसाद अपिक्षा कृत कोई मजबूत उमीदबार नहीं है उन्हें ख़रा कर देती वह 4 लाक ने अंदर से चुनाब जीत कराते हैं और यह अजय निसाद के खाते में दर्ज हो जाता है अजय निसाद गाओं से कटे रहते हैं यह जनता से सीधे जुराब नहीं रख पाते हैं इस कारण यह चुनाब तो जीतते हैं क्योंकि यह कैडर base party ने टिकर देती हैं और चुनाब जीत कराते हैं जबकि 2014 में ब्रांड मोधी लहर था इसलिए अखिलेश सिंगी को भी अजय निसाद ने बुरी तरह से हरा दिया था आपकी कहारा है सर कि राश्ट्रे मुद्ध पर मुजफरपुर में लोग सब एलेक्शन होता या फिर छेतरी मुद्ध पर शेजा लामीत ने ठीक ही बताया जो राश्ट्रे मुद्ध पार्टी अस्तर पर और मतलब यहां चुनाब जह से होता है जाती आता हाँ भी है लेकिन फिर भी मतलब जाती आता कभी कभी दरकिनार हो जाता है जैसे आपको बता दें कि अखलेश परसाथ सिंग भूम्यार जाती से हाँ आते थे कॉंग्रेस के उमिदवार थे फिर भी भूम्यारों ने उन्हें नकार करके और बीजेपी उमिदबार आजाए निशाज को जह से बोट दिया और वे चुनाब जीते थे अच्छा तो इस बार समीकरन क्या है कि इस बार जो सीट पर है विधान सबा सीट कितनी है और साथी साथ कौन-कौन से दल आगे चल रहे हैं देखे विधान सबा सीट यहां च्छे है जिश में दो एज आरक्षित है बोचहा और सकरा बोचहा में 2020 में मुशाफिर पासमान जीते इंडिये भी आईपी से लेकिन बाई एलेक्षन हुआ तब अमर पासमान आरजडी से जीते है सकरा में असोक चौधरी जेडियू के हैं आ दायक और आई में रामशूरत राय है नितीस सरकार में मंत्री भी रहे थे राजस विभाग के और गायगाट में निरंजन राय है जो की एक नया चेहरा थे 2020 में आरजडी के जीत कराये थे महसपरियादव को तो इनमें गायगाट बोचहा और सकरा की सीट और मुजफरपू बिधान सबा की बात ने बिधान सबा पर कौन से दल आगे चल रहा है उससे को माइने नहीं रखता हा जैसे आप जानते हैं कि बिधान सबा में अधिकान सीटों पड़क आरजडी मतलं महागटवंदन भी जिता फिर भी लोग सभा चुनाब का प्रदिर से कुछ अलग हो ज जाते हैं जिसके कारण उसका परिणाम ही कुछ अलग बदल जाता है अच्छा तो इस बार कैसा समीकरण रह सकता है यह निरिफर करता है कि बीजेपी अजय निसाद को फिट टिकर देगी या नहीं क्योंकि अजय निसाद कि कोई खास पॉपलन्टी उनकी सहर में है नहीं कि एनिसाद के टिकर बीजेपी कारती है तो किसे कैंडीडेट बनाएगी क्या कोई मल्ला कैंडीडेट वर लेकर आएगी तो कौन से मल्ला नेता-सहर में मुझभफरों में बीजेपी के पास है जो यहां पर भीतर फामेंस कर जदे या फिर भीजे-पी कोई अगरा प्रत्य यहां पर लेकर आएगी यह देखना होगा वैसे कुछ नेता है जो कि चुनाम लड़ने के लिए प्यारी में हैं वह सिर्शनित्रिप से बात कर रहे होंगे उनके नाम वक्त आने पर पता चलनी जाएगा लोगों को कि कौन-कौन से नेता है कुछ नेता है लेकिन मुकेस सहनी क का फैक्टर है मुकेस सहनी अगर चले आते हैं इंडिये में तो फिर वह टिकट मांग सकते हैं तो उन्हीं चुनाम लड़ने को मिल सकता है जबकि इंडिया एलाइंस के पास यहां कैंडिडेट ढूंडने में दिक्कत है तो यहां से वह कैंडिडेट बनाएंगे किसको यह क्या यादब कैंडिडेट वह लेकर आएंगे तो कितनों यादब को टिकर देंगे कोई अतिपिछरा कैंडिडेट लेकर आएंगे या फिर कोई सहनी कैंडिडेट लेकर आएंगे कोई इस बार के चुनाम में कोई भी एलाइंस बिहार में कम से कम एक सीट पर एक ही जाती के दो उमीदबार को खरा करने से डरती है कोई कि इस बार उन सब को लगता है कि कोई भी candidate अगर एक जाती का खरा हम करेंगे दोनों तरफ से तो किसी ने किसी पार्टी को इस बार के वोटर एक साथ वोट दे देंगे कोई कि इस बार bipolar election होगा या तो मोदी को लाना है या फिर वोटर्स होंगे जिन जिन पार्टी के वे नाराज हो जाए तो इसलिए दोनों तरफ से मल्ला candidate उतरे इसकी संभावना मुझे कम से कम कम दिखती है है कि दोनों तरफ से एक ही जाती के candidate नहीं होगे अलग अलग जाती हो के candidate हो सकते हैं यह बीजेपी को तैक करना है कि क्या व पर दाम लगाएगी यह देखना होगा और इंडिया एलाइंस में उमीदबार ढूंड़ना होगा कोई मजबूत उमीदबार को कि मुझभफरपुर में वो दो बार बुरी तरह से चुना भारे हैं आप को क्या लगते हैं इस पर कैसा समीकरन रह सकते हैं सेजल यहान तक मुझभफरपुर में इस अबार टिकट की बात है दोनो गत्फदन की बात है इंडिये और इंडिया की बात है फैक्टर यहां मुकेश शहनी है उत्तर विहार में या कहे एक तरफ से विहार में शहनी के बड़े नेता के रूप में उभर कर सामने मुकेश शहनी आये हैं और जो जहां तक हम लोगों ने पब्लिक ओपिनियन में भी देखा है उसमें शहनी जाती के लोग एक मातनेता मुकेश शहनी को मान रहे हैं इस इस्थिति में भाजपा यहां क्या करती है अगर भाजपा अजयन शहाद को ही अपना उमिदबार बनाए और अंडिये में मुकेश रहनी सामिल नहीं हो उस इस्थिती में महागटबंदन या इंडिया एलान जो कहे हुआ मुकेश रहनी को भी चुनाब में उतार सकता इस इस्थिती में अजय निसात की मुश्की लिए बढ़ सकती है वैसे तो कॉंग्रेस से जो यहां नगर विधायक है मुझफर पूर से बिजिंदर चौधी वो भी लगाता लोग सभा चुनाब के लिए प्रयास कर रहे हैं लेकिन जो लगता है जो परदिर्श से है और इंडिया इलाइंस के उसमें क्या कॉंग्रेस यहां से कई बार चुनाब हारने के बाद भी अपना उमिदबार खड़ा कर पाती है गठबंधन से उन्हें या हिश्चा में हिसेदारी मिले यह भी शंभम नहीं दिख रहा है इस इस्थिती में अभी किसी निसकर्स पर प अब इसमें लोकसभा सीट से कौन से सांसद आ सकते हैं तो इस खबर के लिए बस इतना ही और खबरों के लिए बने रहे हैं मारे साथ हमारे फेस्बुक चाहिए को लाइक किज़ें मारे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब किज़ें धन्यवाद